मेरा नाव सत्वीर और मैं आजक को बिंदू तराटक लेवल 3 के बारे में बताने जा रहा हूँ पिछली दो वीडियो मैंने बिंदू तराटक लेवल 1 और लेवल 2 बनाई थी प्लीज पहले उसको आप देख लें तभी आपको यह तीसरी वीडियो आपको पूरी समझ में आएगी यह वीडियो आप प्लीज लास तक देखें तभी आपको पूरा डेटेल में समझ में आएगा इस वीडिय को आप प्लीज लाइक, शेर, कॉमेंट और सब्सक्राइब जरूर करना, बेल आइकन को प्लीज क्लिक करना न भोले, ताकि मेरा कोई भी आने वाला वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन आसके, आज मैं आपको बिंदू तराटक लेवल 3 के बारे में बताऊंग और उसको बिल्कुल दिवार के उपर सेम जैसा आपको पिछले वीडियो में बताया है मैंने, वैसे आपने चिपका देना है, उसके बाद आपने लेवल 1 और लेवल 2 में 2 इंच का गोला वहां से गाईब हो जाता था, तो ये छोटा सा बिंदू बहुत जल्दी से गाईब लेकिन आपने इसको बिल्कुल इसमें उल्टा है आपको सबसे पहले आपने इसको क्या करना है जैसे ही आप इसको फोकस करोगे तो यह क्या वहाद से जल्दी से गाइब हो जागा लेकिन आपने इसको गाइब नहीं करना है यह लेवल आपका तब ही से दोगा जब आप उस आने वाली स्तीती में बनाके रहोगे, कम से कब ये चार से पांच मिनट तक आप इसको इस तीती को बनाके रहोगे और इस बिंदू की गराई में इतना चले जाओगे कि आपको इतना अनांदाना शुरू हो जाएगा कि आप इसकी खलपना भी निकर सकते हैं पराटक लेवल 3 सिद होने के बाद आपको क्या-क्या वेनिफिट से हो सकते हैं वो इस प्रकार से हैं फर्स्ट मेमोरी पावर इंक्रीस आपकी मेमोरी पावर इतनी इंक्रीस हो जाएगी आपका सबकॉंशिंस माइंड एक्टिब हो जाएगा जिससे आपको जो भी चीज याद करोगे वो कभी भी आपको बूलेगी निए चाहे वो mathematics हो, चाहे वो English हो, चाहे वो science हो, चाहे वो social science हो, जिस चीज को आप याद कर लोगे, वो आपको कभी भी भूलेगी नहीं Next, future planning Future planning, आपकी टक्कर का कोई नहीं करने वाना होगा आप चीज बिजनस में काम करना शुरू कर दोगे, उसमें आपको successful होने से कोई नहीं रोग सकता Next, concentration power ये बच्चों के लिए बहुत ही जिरूरी होती है, क्योंकि बच्चे के subject बहुत होते हैं लेकिन जब वो किसी कोई भी subject पढ़ता तो उसके दूसरे subjective तर भी बहुत ध्यान रहता कि मिले को याद होगा जानी होगा लेकिन जब ये concentration power इसकी हाई हो जाएगी, चीज subjective तर वो पढ़ना शुरू कर देगा तो उसके उपर ही वो focus करेगा और उसको ही पूरे का पूरा याद कर लेगा और बहुत जल्दी उसको याद होजेगा जब आप किसी भी बंदे से फर्स्ट बार भी मिलोगे तो आप एक बार में ही उस बंदे को 80-90% उसका mind read कर लोगे आपके बारे में वैं क्या सोच रहा है वैं आगे क्या करना चाहता है आप हर बात उसका mind read कर लोगे next happiness आप बिंदू तराटक लेबल 3 करने के बाद हमेशा खुश रोगे happiness लोगे जिस काम को भी करोगे आप हमेशा पूरा करोगे और हमेशा खुश दिल से करोगे next third eyes activation आपका third eyes activation आपका पूरा हो जाएगा आप आँखे बंद करके भी किसी चीज़ को पहचारना शुरू कर दोगे आप उसके colors बताना भी शुरू कर दोगे next visualization power आपकी visualization power इतनी बढ़ जाएगी आप स्टीज़ को आप एक बार देख लोगे आप जिंदगी बर उस चीज़ को कभी भूणोंगे नीऑ आपको कभी भी कोई पूछ लिए आप हमेशा उस टाइमी बता दूगे आपको कोई भी चिंता नहीं होगी, हमेशा खुश रहना चुरू होगे, हमेशा आपका जो माइन्ड है, हमेशा आपका रिलेक्स रहेगा, आपकी जो आँखो की रोशनी है, वो आपकी बढ़ जाएगी, यह लेवल ऐसा है, जिसको चेश्मा लगा है, वो भी उतर जाएगा, और आपकी जो लाइट है, वो काफी बढ़ जाएगी, नेक्स्ट हिट्नोटाइज पावर, आप तिसी बंदे को भी हिट्नोटाइज कर सकते हो, आप उसको समहुन करके, आप कुछ भी अपने हिसाब से उसे काम करवा सकते हो, यदि मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा हो, तो प्लीज आप लाइक, शेर, कॉमेंट्स जिरूर क करें, थैंक यू, मेरी मच,